हेलो दोस्तों, मैं कृति आज आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ प्लेन biryani की रेसिपी। इसे आप किसी भी चीज़ के साथ आराम से सर्व कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो पूरा देखें। बहुत ही आसान तरीक़ों से मैं biryani बनाऊंगी। मैंने एक पैन को गर्म कर लिया है। इसमें मैं दो दो चम्मच तेल डालूंगी और फिर मैं इसमें आधा चम्मच घी डालूंगी। फिर मैं इसमें कुछ खड़े गरम मसाले डालूंगी, जिसमें जीरा, गोल मिर्च, इलायची, दालचीनी, तेज़पत्ता। मैंने सारे खड़े गरम मसाले को थोड़ा सा सौटे कर लिया है। फिर मैं इसमें दो प्याज काट के डालूंगी और आधा चम्मच नमक डालूंगी। जब ये थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए, प्याज सॉफ्ट हो जाए थोड़ा सा गोल्डन, इसे मैं थोड़ा देर फ्राई करूंगी। और जब ये देखिए सॉफ्ट हो गया है और थोड़ा सा ब्राउन हो गया है, तब इसमें मैं डालूंगी अदरक लहसुन का पेस्ट। एक चम्मच मैं इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डालूंगी और फिर मैं इसे पकाऊंगी। इसे थोड़ा सा पकाना है, लगभग दो मिनट। उसके बाद मैं इसमें डालूंगी हरी मिर्च। तीन हरी मिर्च को मैंने काट के डाला है और फिर मैं कुछ सेकंड के लिए इसे थोड़ा सा भून लूँगी। उसके बाद मैं इसमें डालूंगी धनिया की पत्ती। वो आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा करके डालें। आप इसमें पुदीना की पत्ती भी ऐड कर सकते हैं। मैंने धनिया पुदीना दोनों डाला है, आप चाहे तो सिर्फ एक भी डाल सकते हैं। फिर मैं इसमें टमाटर डालूंगी, तीन बड़े कटे हुए टमाटर। और टमाटर को मैं डाल के इसे थोड़ी देर पकाऊंगी। थोड़ा देर ये पक जाए अच्छी तरीके से। उसके बाद इसे ढक के पकाना है। इसे ढक के पकाने से ये बहुत अच्छी तरीके से पकेगा और बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो जाएगा, मिल जाएगा मसालों में। फिर मैं इसमें डालूंगी दही। दो चम्मच मैं दही का प्रयोग कर रही हूँ। ये ताज़ा घर का बना हुआ दही है। जब भी मसालों में दही डालें तो फ्लेम को जो है वो या तो आप बंद कर दें या तो आप लो कर दें। फिर मैं इसमें डालूंगी चावल। चावल को मैंने तीस मिनट पहले ही धो के रख लिया था और इसे मैं थोड़ी देर फ्राई करूंगी, लगभग दो मिनट। उसके बाद मैं इसमें पानी ऐड करूंगी। पानी आप अपने चावल के अकॉर्डिंग रखें। और उसके बाद मैं इसमें एक चम्मच नींबू का रस और आधा चम्मच नमक डाल के इसे मैं पकाऊंगी। इसे लगभग पंद्रह मिनट पकाएंगे मीडियम फ्लेम पे। और ये देखिए हमारा biryani बनके रेडी है। ये हमारा प्लेन biryani बनके रेडी है। आप इसे चिकन के साथ, आप इसे किसी भी चीज़ के साथ सर्व करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करें। Thank you.